गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, स्वागत है आप सभी लोगों का online study channel exam register में। आज की इस वीडियो में हम लोग 31 अक्टूबर से 2 नवंबर तक के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं उनको डिस्कस करेंगे, जो कि हमारे सभी गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों से क्वेश्चन पूछा था, एक्सरे में किस धातु का उपयोग किया जाता है? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा डी, बेरियम सल्फेट का। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, ग्रामीण भारत के लिए शिक्षा की वार्षिक रिपोर्ट किस संगठन द्वारा जारी की गई थी? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा डी, प्रथम शिक्षा फाउंडेशन है, जो हम लोगों की प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन है उसके द्वारा जो कि ये ग्रामीण भारत के लिए जो हमारी एजुकेशन रिपोर्ट है, जो कि एनुअल रिपोर्ट है, जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अंदर जो कि बताया गया है कि भी जो सिर्फ और सिर्फ 11% ही ऐसे बच्चे हैं जिन्हें लाइव क्लासेस का एक्सेस है, यानी कि जिनके पास लाइव क्लासेस को लेने के लिए जो कि इनके पास इंस्ट्रूमेंट है। याद रखिएगा ये सिर्फ रूरल का डाटा बताया गया है, ना कि अर्बन का, शहरी का, सिर्फ ग्रामीण का डाटा है। साथ ही इसके अंदर बताया गया है कि 24.3% बच्चे ऐसे हैं जिनके पास कोई भी लर्निंग मटेरियल नहीं मिला है जिनको स्कूल से पढ़ने के लिए, यानी कि उनको कोई भी, उनके पास कोई भी मटेरियल ही नहीं है। जो ऑनलाइन क्लासेस के लिए इंस्ट्रूमेंट की तो बात अलग है, यानी कि जैसे कि बुक्स वगैरह हो गई, वो भी उन लोगों को नहीं मिले हैं। सबसे सर्वे के अंदर बताया गया है कि सबसे कम जो एसेस है, यानी कि सबसे कम जो स्मार्टफोन तक जो बच्चों की पहुंच है वो हमारी पश्चिम बंगाल के अंदर है, यानी कि सैंतालीस पॉइंट चार प्रतिशत है जो कि, जबकि सबसे ज़्यादा की बात की जाए तो हमारी वो है केरला के अंदर, जो कि चौरानवे पॉइंट तीन प्रतिशत है। पंजाब के अंदर 88 परसेंट, हिमाचल के अंदर 90 परसेंट, जबकि हरियाणा के अंदर है 82.3 परसेंट है। जम्मू कश्मीर के अंदर हमारा सतहत्तर पॉइंट एक प्रतिशत है जो कि बच्चों के पास स्मार्टफोन है। ईस्ट इंडिया के अंदर जो सबसे ज़्यादा है जो कि बच्चों के पास जो कि टेक्स्ट बुक तक पहुंच है, यानी कि टेक्स्ट बुक है, जो कि 98 परसेंट है, जबकि आंध्र प्रदेश के अंदर ये सबसे कम है जो कि 35 परसेंट है। अगला क्वेश्चन है, मेरी सहेली पहल किस संगठन के द्वारा शुरू की गई थी? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा ए, भारतीय Railway. तो मेरी सहेली जो कि इनिशिएटिव है वो Railway के द्वारा जो कि लॉन्च किया गया है। इसके अंदर देखिए जो भी महिलाएँ होती हैं जो अकेले सफ़र करती हैं उनकी सुरक्षा के लिए है जो कि ये प्रोजेक्ट चलाया गया है, जहाँ पर उन लोगों के जो कि जो महिलाएँ अकेले ट्रैवल कर रही हैं उनका जो है आरपीएफ है जो वो उनकी पहचान करेगी और उनके जो बोर्डिंग स्टेशन हो गए और जो डीबोर्डिंग स्टेशन हो गए दोनों तक तब तक जो है उनकी सुरक्षा का पूरा का पूरा जो कि उनका जिम्मा होगा। और उसके बीच उनको जो कि और भी जो उन सेफ्टी मेजर्स से रिलेटेड जो भी इंस्ट्रक्शंस होती हैं वो भी दी जाएंगी और उनको सुरक्षा से जुड़ी हुई जो कि है और भी अन्य जानकारियाँ हैं जो कि उनको दी जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने किस राज्य में आरोग्य वन शुरू की? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा सी, गुजरात के अंदर। तो हमारे जो प्रधानमंत्री जी हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने गुजरात के केवड़िया में आरोग्य वन है जो कि उसका उद्घाटन किया है। इसका जो ये जो उद्घाटन किया गया था ये हमारा 31 अक्टूबर 2020 को जो हम लोगों का जो राष्ट्रीय एकता दिवस है यानी कि यूनिटी डे मनाया जाता है, तो जो कि सरदार पटेल जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है, तो इसको अवसर पर है जो कि आरोग्य वन है जो कि इसकी शुरुआत की गई है। आरोग्य वन की बात की जाती है, हमारा एक सत्रह एकड़ में फैला हुआ जंगल है जिसके अंदर 380 से अधिक जो भी हम लोगों की चयनित प्रजातियां हैं पेड़ पौधों की, जड़ी बूटियों की, उनको यहाँ पर है जो कि उगाया जाएगा। इसके अंदर एक जो हम लोगों का तालाब भी है, एक कमल का जो कि तालाब है वो इसके अंदर उगाया जाएगा, बनाया जाएगा। इसके अंदर जो कि वो इसके अंदर एक मेडिटेशन सेंटर भी बनाया जाएगा, योग का केंद्र भी है जो कि इसके अंदर एक बनाया जाएगा। इसके अंदर जो डिजिटल सूचना केंद्र होगा वो भी यहाँ पर है जो कि बनाया गया है। इसी के साथ ही सरदार पटेल जूलॉजिकल पार्क है वो भी है, जिसे कि जंगल सफारी के नाम से भी जो कि जाना जाता है केवड़िया के अंदर, उसका उद्घाटन किया गया था। और उन्होंने साथ ही केवड़िया के अंदर ही एक एकता माल है जो कि उसका भी उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय सेना द्वारा शुरू किए गए संदेश अनुप्रयोग का नाम क्या है? यानी कि इंडियन आर्मी के द्वारा जो एप्लीकेशन लॉन्च की गई है, मैसेजिंग एप्लीकेशन लॉन्च की गई है, उसका नाम क्या है? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो होगा बी, एस ए आई। तो देखिए जो हमारी जो इंडियन आर्मी है उसने जो एक अपना खुद का मैसेजिंग एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है एस ए आई रखा गया है, यानी कि सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट है। देखिए अभी पीछे क्या हुआ था कि काफ़ी जो हम लोगों के जो डिफेंस पर्सनल थे उनको क्या है कि वो पीछे बहुत सारे केसेस सुने होंगे आपने, देखा था कि हनी ट्रैप वगैरह के अंदर भी जो है उनको फंसाया गया था और जो है उनको फेसबुक वगैरह के माध्यम से भी जो उनको ट्रैप करके जो कि इन्फॉर्मेशन निकालने की कोशिश की गई थी। तो इसलिए इंडियन आर्मी ने जो अपना खुद का जो कि मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है, जिसे पूरी तरह से जो कि डिफेंस हमारी फोर्सेज है वो इसको मॉनिटर करेंगे। तो जिससे क्या होगा, इसके थ्रू अगर जो है जो भी हमारे पर्सनल है वो अपने फैमिली मेम्बर्स से या फिर जो भी रिलेटिव्स हैं उनसे चैट कर सकते हैं, और जिससे क्या होगा कि उनके जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो भी जो कि उनकी सिक्योर रहेगी। अगला क्वेश्चन है, प्रवासन और विकास संक्षिप्त रिपोर्ट किस संगठन द्वारा शुरू की गई थी? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा डी, वर्ल्ड बैंक के द्वारा। तो migration and development brief report है जो कि वर्ल्ड बैंक के द्वारा अभी फिलहाल जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अंतर अनुसार जो भारत की जो रिमिटेंस है वो 9% तक है जो कि गिरने की जो कि यहाँ पर संभावना बताई जा रही है, जो कि हमारा लगभग छिहत्तर बिलियन अमेरिकी डॉलर के जो कि बराबर होगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का परीक्षण किस विमान द्वारा किया गया था? तो इसका जब का सही आंसर हो जाएगा होगा बी, सुखोई थर्टी के द्वारा। तो भी आपको पता होगा कि जो ब्रह्मोस मिसाइल है वो भारत और जो रशिया है उसका एक जॉइंट वेंचर है। ब्रह्मोस मिसाइल है जो हम लोगों की, तो अभी इसका हाल ही में सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के रूप में इसका जो अपग्रेडेड वर्जन था उसका भी जो कि टेस्टिंग की गई थी, जो कि हमारा जो सुखोई फाइटर जेट है, एयरक्राफ्ट है सुखोई थर्टी, उसके द्वारा इसको जो कि टेस्ट फायर किया गया था बे ऑफ बंगाल के अंतर्गत। अब देखिए यहाँ पर बात आती है कि जो हम लोगों का जो सुपरसोनिक क्या होता है। देखिए जो हम लोगों की जो स्पीड होती है, किसी भी कोई भी ऑब्जेक्ट होता है उसकी जो स्पीड होती है हम लोगों की, उसको हम लोग मैक नंबर के अंदर है जो कि डिनोट करते हैं। जो स्पीड होती है मैक नंबर, मैक नंबर के अंदर जो स्पीड निकाली जाती है वो क्या होती है हम लोगों की जो ऑब्जेक्ट की स्पीड होती है उसको हम लोग साउंड की स्पीड से डिवाइड करते हैं, तो हम लोगों की जो वैल्यू आती है उसको हम लोग मैक नंबर बोलते हैं। तो अगर ये वैल्यू हम लोगों की एक से कम रहती है तो उसे हम लोग सबसोनिक बोलेंगे, अगर एक के बराबर होती है तो उसको हम लोग ट्रांसोनिक बोलेंगे या फिर स्पीड ऑफ साउंड भी कह सकते हैं। अगर एक से ज़्यादा है तो हम लोगों की सुपरसोनिक होती है और पाँच से कम हो तो, अगर पाँच से ज़्यादा हो तो वो हमारी होती है हाइपरसोनिक।
अगला क्वेश्चन है, सार्वजनिक मामलों के सूचकांक के अनुसार कौन सा राज्य सबसे अच्छा शासित राज्य है? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा सी, केरल। तो अभी हाल ही में जो हमारा पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स है 2020 वो लॉन्च किया गया था हमारा पब्लिक अफेयर्स सेंटर के द्वारा, जो कि हमारी एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। इस इंडेक्स को जो है टॉप किया वो हमारा केरला ने टॉप किया, यानी कि जो सबसे बेस्ट गवर्न स्टेट है वो हमारा केरला रहा है। ये जो हम लोगों की जो रिपोर्ट है ये हमारे जो इसरो यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के जो चेयरमैन थे कस्तूरी रंगन जी, फॉर्मर चेयरमैन है जो, उनके द्वारा ही जो कि इसको कमेटी को हेड किया गया था। सबसे जो बेस्ट अवार्ड, बेस्ट का अवार्ड दिया गया वो हमारा केरला को दिया गया, जब से जबकि जो हमारा सबसे वर्स्ट परफॉर्मिंग स्टेट रहा है वो हमारा उत्तर प्रदेश था। लार्ज कैटेगरी स्टेट्स के अंदर जो कि हमारा केरला ने टॉप किया गया है इसको 1.388 की रैंकिंग के साथ, जबकि सेकंड नंबर पर जो कि तमिलनाडु रहा था जिसको 0.91 की रैंकिंग मिली है, जो कि आंध्र प्रदेश तीसरे नंबर पर जिसे 5.31 मिला है, जबकि कर्नाटका को 0.468 मिला है। सबसे नीचे की बात की जाए तो सबसे नीचे रहा था उत्तर प्रदेश, फिर उससे ऊपर था हमारा उड़ीसा और उससे ऊपर रहा था बिहार रहा था। स्मॉल स्टेट्स के अंदर बात की जाए तो गोवा ने लिस्ट को टॉप किया था, जिसके अंदर मेघालय और हिमाचल प्रदेश सेकंड नंबर पर थे, जबकि जो लोवेस्ट थे वो हमारे मणिपुर, दिल्ली और उत्तराखंड थे। यूनियन टेरिटरीज की बात की जाए तो यूनियन टेरिटरी के अंदर जो सबसे टॉप के ऊपर जो रहा था यूनियन टेरिटरी हम लोगों की वो थी चंडीगढ़, जबकि सेकंड नंबर पर पुदुचेरी और थर्ड नंबर पर लक्षद्वीप थी। अगला क्वेश्चन है, S E R B power पहल किस केंद्रीय मंत्रालय द्वारा शुरू की गई थी? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा डी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय, यानी कि ministry of science and technology. तो एस आर बी पावर है जो हम लोगों की वो ministry of science and technology के द्वारा जो कि शुरू की गई है। ये हमारे जो विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री हैं जो हमारे minister of science and technology doctor Harshvardhan ji, उनके द्वारा इस स्कीम को जो कि है लॉन्च किया गया था। ये जो स्कीम हम लोगों की है जेंडर डिस्पैरिटी को कम करने के लिए जो कि साइंस और इंजीनियरिंग रिसर्च के अंदर है जो कि शुरू की गई है, यानी कि जो हम लोगों की जो इंजीनियरिंग और साइंस की जो स्ट्रीम्स होती हैं उसके अंदर जो हम लोगों की वुमेंस वुमेंस होती हैं, वुमेंस की जो भागीदारी होती है उसको बढ़ाने के लिए जो कि ये स्कीम है लॉन्च की गई है।
इसके तहत जो महिलाओं को है जो कि साइंस और इंजीनियरिंग के अंदर जो रिसर्च प्रोग्राम्स के अंदर जो है पार्टिसिपेट करने के लिए उनको जो कि काफ़ी जो है सहायताएँ प्रोवाइड की जाएँगी, जैसे स्कॉलरशिप वगैरह और फंडिंग वगैरह होगी, वो सब है जो कि दी जाएगी और उनको रिसर्च और डेवलपमेंट वर्क के लिए भी जो कि हेल्प है वो दी जाएगी। अगला क्वेश्चन है, इसरो द्वारा हाल ही में लॉन्च किए गए अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का नाम क्या है? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा ए ई ओ एस वन। तो अभी हमारा जो इसरो है यानी कि इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, उसके द्वारा सात नवंबर 2020 को जो कि हम लोगों का अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो कि लॉन्च किया जाएगा। उसके साथ ही RISAT R I S A T RISAT two B R two और जो कि लॉन्च किया जाएगा। और इसके साथ ही नो अदर कस्टमर सैटेलाइट्स यानी कि जो और कंट्रीज़ के सैटेलाइट्स हैं वो भी जो कि लॉन्च किए जाएँगे। जो हमारा जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है उसको हम लोगों ने जो है E O S zero one जो कि कोड नेम है दिया गया है। ये जो हम लोगों का सैटेलाइट लॉन्च किया जा रहा है, इसका जो ये जो होगा हम लोगों का ये जो फॉरेस्ट्री हो गई, एग्रीकल्चर हो गया, डिजास्टर मैनेजमेंट हो, हो गया, जैसे टास्क को जो कि ये सपोर्ट करेगा और इनसे रिलेटेड जो कि ये इंफॉर्मेशन है उसको ऑब्जर्व करके जो कि हम लोगों को तक भेज करे भेजेगा। ये जो हम लोगों का जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट भेजा जा रही है हम लोगों का इसरो का फिफ्टी फ़र्स्ट मिशन है जो कि भेजा जाएगा। इसको जो हमारा पी एस एल वी व्हीकल होता है यानी कि पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है उसके द्वारा इसको जो कि छोड़ा जाएगा। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय सेना नौसेना द्वारा परीक्षण किए गए एंटी शिप मिसाइल का नाम क्या है? तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा होगा बी के थर्टी फाइव। तो हाल ही में भारतीय नौसेना के द्वारा पश्चिम बंगाल की खाड़ी के अंदर जो कि I N S कोरा से जो है एंटी शिप मिसाइल है जो कि इसको टेस्ट फायर किया गया था और इसको सफलतापूर्वक जो कि टेस्ट किया गया था। ये जो हम लोगों की जो एंटी शिप मिसाइल है जो कि टेस्ट की गई है के एच थर्टी फाइव है जो कि नाम दिया गया था। I N S कोरा की बात की जाए तो I N S कोरा को उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर है जो कि कमीशन किया गया था। ये जो हम लोगों का जो I N S कोरा है इसकी बात की जाए तो हम लोगों का वॉरशिप है जो कि कोरा क्लास के अंतर्गत आता है। इसके साथ जो हमारे जो तीन और जो कोरा क्लास मिशन के अंतर्गत जो वॉरशिप डेवलप किए गए थे वो थे हमारे I N S Kulish, I N S Kirch और जो I N S Kurmuk है।
आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, द्रव के प्रवाह को मापने के लिए प्रयुक्त उपकरण का नाम क्या है? तो जो हमारा जो फ्लूइड के फ्लो को मेजर करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज होता है उसका जो आपका नाम है वो आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। तो ये था हमारा आज का वीडियो, आशा करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और हमसे जुड़े रहने के लिए और लेटेस्ट वीडियो से जुड़े नोटिफिकेशन को प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मिलते हैं कल सुबह के सात बजे के सेशन में, तब तक पढ़ते रहिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।